aryan khan के जेल जाने से shahrukh khan की लाइफ भी बहुत बदली। जो shahrukh khan कैमरा के सामने शूट किया करते थे, फैंस के लिए ऑटोग्राफ दिया करते थे और इवेंट्स अटेंड किया करते थे, उन्हें back to back legal meetings attend करनी पड़ी। शाहरुख ने अपनी पूरी जिंदगी में जितने वकीलों से मुलाकात नहीं की होगी, बात नहीं की होगी, उतनी उन्होंने इन 20 दिनों में कर दी। इसी बीच मुकुल रोहतगी, जिन्होंने आर्यन को हाईकोर्ट से बेल दिलवाई है, एक सीनियर वकील है, वो सुप्रीम कोर्ट के वकील रह चुके हैं, एएसजी रह चुके हैं, वो स्पेशली लंदन से इंडिया आए सिर्फ आर्यन का केस लड़ने के लिए। मुकुल रोहतगी ने कई सारे मीडिया से बात की और इस दौरान उन्होंने shahrukh khan के हाल कैसे थे इतने दिनों में उसके बारे में बताया। उन्होंने कहा कि shahrukh khan परेशान है, shahrukh khan सोच में थे और खाना ठीक से नहीं खा रहे थे। शाहरुख बेहद डरे हुए थे और खाने की जगह वो कॉफी पे कॉफी पिए जा रहे थे। बहुत परेशान थे शाहरुख। शाहरुख में बेचैनी दिखी, टेंशन में दिखे और जो उनकी हालत हो रही थी उससे ये साफ समझ आ रहा था कि वो ठीक से सोए भी नहीं होंगे। मुकुल रोहतगी ने यह भी बताया कि जैसे ही आर्यन की बेल हुई, हाईकोर्ट ने बेल अप्रूव कर दी, जिसके बाद मुकुल रोहतगी और पूरी जो team है वो shahrukh khan से मिली और तब उनके चेहरे पर थोड़ा रिलैक्सेशन नजर आया। उनके चेहरे पर एज अ फादर राहत नजर आई, लेकिन हाँ, आंखों में आंसू थे, वो आंसू खुशी के आंसू थे। शाहरुख बार-बार जेल अथॉरिटी से आर्यन की हेल्थ को लेकर अपडेट्स ले रहे थे क्योंकि उन्हें पता था कि आर्यन जेल में ठीक से खा नहीं रहा है। तो जहां एक तरफ आर्यन के भी यही हाल थे कि ना उन्हें खाना सूझ रहा था ना पीना सूझ रहा था, वहीं शाहरुख की भी यही हालत थी कि ना खाना है ना नींद है, बस कॉफी पे कॉफी पिए गए ताकि अपनी एंजाइटी और अपने अंदर जो टेंशन है उसको कंट्रोल कर पाए। कुछ इस तरीके से शाहरुख ने ये 23 दिन निकाले हैं। 23 दिन जेल में चाहे aryan khan हो, लेकिन कैद में shahrukh khan भी कुछ कम नहीं थे। आज aryan khan जेल से बाहर निकलेंगे।